हेलो एवरीवन, तो हमारा जो PYQs का सीरीज चल रहा है उसमें हम कुछ दिन पहले 2015 Physics क्वेश्चन का 1 टू 10 अपलोड कर चुके हैं और आज हम देखने वाले हैं, अ, 2015 की Physics के जो 11 से 20 क्वेश्चंस, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम आज अच्छे से करेंगे, देखेंगे क्या सॉल्यूशन हो सकता है, मतलब आप कैसे बहुत ही जल्दी कर सकते हो इस क्वेश्चंस को, जैसे हमने 1 टू 10 देखे थे। ओके, तो फिर शुरू करते हैं। तो पहले हम आ जाता है इलेवेंथ क्वेश्चन में, जहाँ पर बोला, जहाँ पर बोला गया है कि टू पार्टिकल्स ए एंड बी दोनों का इक्वल चार्ज है, ठीक है, और ये, ये दोनों ही सेम पोटेंशियल में एसेलरेट किया गया है, आ, और वो लोग एक इक्वल मैग-, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कर रहे हैं, दोनों ही चार्ज एक ही मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कर रहे हैं। और जो हम जानते हैं कि अगर एक मतलब एक मैग्नेटिक फील्ड रहता है यूनिफॉर्म, उसके अगर एक चार्ज को आप वहाँ पर ले जाते हो तो चार्ज एक सर्कुलर पाथ मतलब डिस्क्राइब करते हैं। तो ऐसा ही इस, इस, इनके साथ भी हुआ है, ए और बी दोनों ही एक सर्कुलर पाथ डिस्क्राइब किया है और उन दोनों सर्कुलर पाथ का जो मतलब रेडियस है वो आर वन है और आर टू है। ओके, तो यहाँ पर आपको, आ, दोनों का मास का रेशियो निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर दोनों का चार्ज इक्वल है, ठीक है ना, दोनों सेम पोटेंशियल में एसेलरेट किया गया है, इसके बाद सेम मैग्नेटिक फील्ड में भी आ रहा, इसका मतलब कि इनका जो सब कुछ सेम है, बस एक चीज़ डिफरेंट है वो है मास। ओके, और ये मास डिफरेंस होने के कारण जो रेडियस है वो भी चेंज हो गया दोनों का, ठीक है। तो बस ज़्यादातर चीज़ें दोनों में इक्वल ही रहेगा, बस मास और रेडियस का आपको ध्यान रखना है। अगर मास अ-, अलग है तो आपका जो भी आएगा वो भी अलग हो जाएगा। तो देखते हैं उसको, ठीक है, शुरू करते हैं। तो पहली बात वो लोग बोल रहे हैं कि एक, एक पोटेंशियल डिफरेंस में उसको एसेलरेट किया गया है। तो यहाँ पर पहली बात तो यह आएगा कि उसके जो अगर एक भी हम लोग मानते हैं कि पोटेंशियल डिफरेंस उसको एसेलरेट किया गया है, तो यहाँ पर आपका जो टोटल एनर्जी आएगा, जो एनर्जी आएगा मतलब जो आपका काइनेटिक एनर्जी क्रिएट होगा उसमें, वो आएगा आपका Q into V equals to half M A V, M A V square. यहाँ पर हम मान रहे हैं कि जो ए पार्टिकल है उसका जो मास है वो एम ए है और जो जिस वेलोसिटी से यहाँ पर एसेलरेट जाएगा उसको हम वी ए बोल रहे हैं। ओके, ऐसे यहाँ पर आप बी के लिए भी सेम फॉर्मूला लिख सकते हो, Q V equals to half M B V B square. Okay, यहाँ पर बस चेंज we में है और यहाँ पर बी में है। ओके, और बाकी सब जो क्यू भी सब सेम है। तो नेक्स्ट जो बोला गया था कि आपको इसको एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर ले जा रहा है, तो और वो एक सर्कुलर पाथ भी डिस्क्राइब कर रहा है। तो जब आप जानते होंगे कि अगर कोई भी चार्ज को हम अगर एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर ले जाते हैं और वो एक सर्कुलर पाथ डिस्क्राइब करते हैं, इसका मतलब कि उसके ऊपर एक सेंट्रीपेटल फोर्स लग रहा है जिसका वैल्यू आता है आपका M V square by R. तो यहाँ पर आप ए पार्टिकल के लिए बोलोगे तो M A V square by R होता है। और ये जो फोर्स इसका सप्लाई कौन देता है, वो क्यू चार्ज के ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड के वजह से जितना फोर्स लगेगा वो फोर्स ये चार्ज ये फोर्स का सप्लाई देता है। ओके, तो हम जानते हैं अगर क्यू चार्ज एक मैग्नेटिक मतलब एक वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर घुस जाता है, मतलब मान लीजिए कि मैग्नेटिक फील्ड कुछ ऐसा है, मतलब कुछ इस तरह से नीचे की तरफ है या फिर ऊपर की तरफ है, तो यहाँ पर अगर कोई चार्ज इस तरह से जा रहा है तो उसके ऊपर जो फोर्स लगाता है, यहाँ पर हम मानते हैं कि ये ऐसा है और ये ऐसा है, मतलब 90 डिग्री है। ओके, तो उसके ऊपर जो फोर्स लगाता है वो होता है आपका, हाँ, अगर चार्ज क्यू है, क्यू अगर एक भी वेलोसिटी से एंटर कर रहा है तो क्यू वी इंटू बी आता है आपका। बी क्या है यहाँ पर, बी यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड का जो इंटेंसिटी है वो है, ठीक है, क्यू वी बी होता है। कोई भी चार्ज अगर एक मैग्नेटिक फील्ड में मतलब चला जाता है तो उसके ऊपर जो फोर्स आता है वो क्यू वी बी आता है। ओके, तो इसके बाद अब सेम टू सेम यहाँ पर भी आपका ए के लिए अलग है तो यहाँ पर आपको ए लिखना पड़ेगा, बाकी सब कुछ सेम है। मतलब आप देख सकते हो कि बी और क्यू एक सेम ही है यहाँ पर, और ये आर भी आपका अलग आएगा क्योंकि मतलब दोनों इक्वल रेडियस नहीं, मतलब दोनों इक्वल रेडियस नहीं बनाएंगे, अलग रेडियस बनाएंगे और उसका रेडियस रेशियो आप हमें निकालना है, तो हम इसको आर वन दे देंगे, ठीक है। और ऐसे ही हम इसके लिए भी सेम टू सेम इक्वेशन लिख लेंगे। यहाँ पर एम इसका बी आएगा और वी बी का स्क्वायर और यहाँ पर आपका are to आ जाएगा, और सेम टू सेम यहाँ पर क्यू इंटू आपका भी का जो वो चेंज होगा, यहाँ पर भी आपका बी आ जाएगा और यहाँ से बी होगा, ठीक है। तो दोनों का जो इक्वेशन आपको मिल गया। तो आप क्या करने वाले हैं, देख, देख सकते हैं आप लोग कि हम लोग अब इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे। ओके, तो अगर डिवाइड कर देते हो तो क्या आता है देख सकते हो आप कि डिवाइड मतलब इक्वल कर दे, क्यू भी है तो इधर भी क्यू भी है, तो इस तरह आप लिख सकते हो कि यहाँ पर half M A V A square equals to half M B V B square. Okay, तो हाफ हाफ आपका चला गया यहाँ पर। तो आप अगर यहाँ पर हमें मास का रेशियो निकालना है तो हम मास का रेशियो के फॉर्म में इसको रख रहे हैं, ठीक है ना, M A by M A by M B इसको इधर ला रहे हैं तो यहाँ पर आपका वी बी स्क्वायर आएगा और वी ए स्क्वायर आएगा। तो M A by M B equals to V B square by V A square. Okay, तो इसके बाद हम क्या करते हैं, हम सेम चीज़ अप्लाई करते हैं इन दोनों के लिए भी, इन दोनों को भी हम मतलब डिवाइड कर देते हैं, या फिर डिवाइड कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर इक्वल कुछ नहीं। तो डिवाइड अगर करेंगे हम लोग तो कुछ ऐसा टर्म मिलेगा हमें कि हम अगर एम ए को ऊपर रखते हैं तो एम ए मिलेगा, वी ए मिलेगा, तो एम ए वी ए मिलेगा यहाँ पर, और आर ए नीचे, आर वन नीचे आएगा तो are to ऊपर जाएगा और ये दोनों नीचे रहेगा, और इस तरह यहाँ पर क्यू और बी कट जाएगा यहाँ पर और V A by V B हो जाएगा। ओके, तो लिखते हैं उसको। अब देख सकते हो हमें M A by M B चाहिए आर के फॉर्म में। ओके, तो इस यहाँ पर जितना भी अलग टर्म्स है, मतलब आपका वी ए हो गया, यहाँ पर वी ए हो गया, या फिर वी ए को हटाना है यहाँ पर, वी ए वी बी को यहाँ पर हटाना है, बस बन जाएगा आपका क्वेश्चन। ओके, तो हम वही करेंगे। अब भी आप यहाँ से देख सकते हो कि V A square, V B square by V A square, यहाँ पर आपका M, M A by M B आता है, ठीक है। तो इससे पहले हम अगर ये वी और वी ए स्क्वायर को यहाँ पर हटाते हैं, मतलब इस तरह से यहाँ पर उड़ा देते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हो आपकी, आप हमें इधर एम ए और एम बी रखता हूँ, ठीक है ना। तो ये मुझे at the end of the चाहिए यहाँ पर, तो ये ऊपर चला गया R one by R two. Okay, और यहाँ पर आपका एक V A by V B यहाँ पर बच रहा है। ओके, तो V A by V B, तो आप अगर देखोगे यहाँ पर V A by V B, तो इसको हम अगर देखते हैं तो V A by V B का स्क्वायर का वैल्यू ये आ रहा है, तो इसका अगर हम सिर्फ V A by V B का वैल्यू निकालने जाए तो ये कहीं ना कहीं मतलब ये ऊपर चले जाएगा, नीचे आ जाएगा, ऐसे ये चले जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, एक रूट आ जाएगा। ओके, इसका मतलब आपका जो आएगा वैल्यू ऐसा आएगा, कुछ आ, कुछ ऐसा आएगा कि आपका ये रूट ऊपर चला गया, तो यहाँ पर आपका M B by M A आ जाएगा यहाँ पर, और इन टू आपका आ गया यहाँ पर M A by M B, ठीक है। तो equals to R one by R two. तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि ये जो रूट एम है यहाँ पर रूट एम बच जाएगा, रूट एम ए बच जाएगा, और इधर सेम यहाँ पर आपका रूट एम बी, तो ये रूट एम बी यहाँ पर नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि at the end of the day आपका, आपके पास आएगा M A by M A by M B आएगा आपका, और यहाँ पर R one by R two. तो अब हमें M A by M B का वैल्यू चाहिए, तो इसको हम स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर करने के बाद हमारे पास यहाँ पर M A by M B R one by R two का स्क्वायर, मतलब ये जो आपका, हम्म, R one by R two का स्क्वायर, मतलब ये जो आपका सी का जो आंसर है ये आपका फाइनल आंसर है। ओके, तो नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
तो नेक्स्ट सवाल जो आपको बोला गया है कि एक अगर कुछ नंबर ऑफ पार्टिकल्स अगर ओरिजिन के चारों तरफ एक डिस्टेंस रख के अगर मतलब प्लेस्ड किया गया है तो जो और जो आपका सेंटर ऑफ मास का जो डिस्टेंस होगा ओरिजिन से वो कितना आएगा यहाँ पर, ठीक है। इसमें बिल्कुल जीरो कैलकुलेशन है, आपको सवा-, सवाल जो ब-, जरा सा समझना में इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं, तो यहाँ पर आपका मानते हैं कि यहाँ पर कुछ या ओरिजिन हो आर डिस्टेंस पे मतलब कुछ यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ओके, कुछ पार्टिकल्स। तो यहाँ पर आपको बोला गया है कि आर का जो वैल्यू, आपको कोई पार्टिकुलर वैल्यू फाइंड नहीं करना है, बस बोलना है कि आर अगर आर से ज़्यादा है या फिर आर से इक्वल है या फिर ऐसा कुछ, मतलब कंडीशन लेना है आपको। मतलब बहुत ही ईजी सवाल है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि हम मानते हैं कि एक पर्टिकुलर कंडीशन मानते हैं जब यहाँ पर सारे के सारे जो है वो इक्वल है, ठीक है ना, मतलब सेम यूनिफॉर्म है, तो तब यहाँ पर आपके पास जो आ, जो आपका सेंटर ऑफ मास का वैल्यू वो सेंटर में आएगा, ठीक है। हम मानते हैं कि इस तरफ जो मतलब है वो थोड़ा सा ज़्यादा है यहाँ पर मास में इन सब के कंपैरिजन में, तो ये जो आपका सेंटर ऑफ मास का जो पोजीशन है कुछ इस तरफ मतलब चले जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे करके ये मतलब इस लाइन के ऊपर घूमेगा, अगर इस तरह इस तरह अगर कुछ ज़्यादा मास है मतलब इन, इन सब का, तो कुछ इस तरह से मतलब चले जाएंगे। तो ऐसा ही मतलब इस लाइन के मतलब इस आर जो लाइन है इसके अंदर मतलब ये आपका आएगा, ओके। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि इसके बाहर चले जाता है, ठीक है। मतलब सेंटर ऑफ मास का जो पोजीशन है वो आपका आर तक भी जा सकता है। मतलब हम मानते हैं कि एक जो आपका है उसका मास जो बहुत ज़्यादा है और बाकी का जो नेग्लिजिबल है, ठीक है ना। तो उस टाइम पे आपका ये जो आर है वो इसके सेंटर में होगा, तो इस जगह तक जा सकते हैं, मतलब तब ओरिजिन से इसका डिस्टेंस आर आएगा, मतलब मैक्स टू मैक्स ये आर तक जा सकता है, ठीक है। सेंटर ऑफ मास की पोजीशन मतलब डिस्टेंस ओरिजिन से आर हो सकता है, इसका ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर हो गया, ये इक्वल हो सकता है या फिर लेस हो सकता है आर से, ओके। तो उस ऑप्शन को देखेंगे, टिक करेंगे। अब देखते हैं कौन सा वो ऑप्शन है। तो ये आप देख सकते हो, ये वाला ऑप्शन आपका आंसर है, मतलब छोटा भी हो सकता है आर से या फिर आर से इक्वल भी हो सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो सवाल है कि ऐसा आपका मतलब डायग्राम दिया गया है, अब देख सकते हैं यहाँ पर ये डायग्राम दिया गया है और यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि ए का जो है ये मैक्सिमम वैल्यू कितना आएगा जिसके लिए पूरा का पूरा सिस्टम आपका स्टेशनरी रहेगा, मतलब स्टैटिक रहेगा, ठीक है। तो आपका स्टैटिक रहने का मतलब है कि आप चारों तरफ जो फोर्स है उसको बस इक्वल कर दो, ठीक है। उससे आपका जो कंडीशन आएगा वही आपका स्टैटिक रहने का कंडीशन आएगा, ठीक है। अब यहाँ उस कंडीशन में आप यहाँ पर जो ए का मैक्सिमम मास या फिर मास जो है वो कैलकुलेट करने दिया वो, वो निकल जाएगा वहाँ से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे क्वेश्चन को।
अब अगर आप लोग इस सिस्टम को अच्छे से देखते हो तो यहाँ पर ये बोला गया है कि ए का एक मैक्सिमम वैल्यू बताओ, मतलब जिस वैल्यू के बाद से अगर हम मानते हैं कि ए का वैल्यू हम बहुत ज़्यादा ले लिए, ठीक है, तो ये जो ये है ये इतना ही ज़्यादा हो जाएगा कि इस तरह से इसको बैलेंस नहीं किया जाएगा, और ये जो है तो ये आपका जो है ये अपना स्टैटिक फ्रिक्शन का जो फोर्स है वो मतलब गेन कर लेगा और यहाँ से आ जाएगा, मतलब ये नीचे आ जाएगा, इस तरफ आ जाएगा, मतलब पूरा का पूरा जो स्टैटिक सिचुएशन है बिल्कुल मतलब बदल जाएगी, ठीक है ना, वो जो स्टेशनरी जो वो नहीं रहेगा ये, ठीक है। तो हम मानते हैं कि ए का हम जो मैक्स टू मैक्स जो वैल्यू ले सकते हैं वो मानते हैं हम लोग कि ए का मैक्स टू मैक्स वैल्यू आप एम ए ले लेते हैं, ठीक है ना, मान लेते हैं एम ए। तो एम एक ऐसा कंडीशन होगी जो मैक्सिमम कंडीशन होगी, तो इसमें क्या होगा, इसमें सारा का सारा जो इक्वली मतलब ये इस तरीक इस तरफ जो भी फोर्स रहेगा उसके साथ बिल्कुल इक्वल होगा। अगर एम ए से हम कम लेते थे तो ये ज़्यादा होता, ठीक है, ये ज़्यादा होता, इस तरफ कुछ ना कुछ करके ये बैलेंस हो जाएगा, मतलब इस पर इसके बाद जो एम ए जो है मतलब इस थीटा पोजीशन के लिए ए हम ऐसे लेंगे कि सबसे मतलब सबसे ज़्यादा से ज़्यादा कंडीशन, मतलब चारों के तरफ जो फोर्स है वो बिल्कुल इक्वल आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरफ हम मानते हैं कि जो ये यहाँ पर टी है, ठीक है, यहाँ पर जो लग रहा है मतलब खींचा आपका इस वायर के ऊपर ये टी है, तो ये थीटा आपको बोला गया, तो इस तरफ जो आपका कंपोनेंट आएगा वो आपका टी कॉस थीटा कंपोनेंट आएगा, ठीक है। और बिल्कुल उसी तरह मतलब ये आपका टी साइन थीटा है, ओके, टी साइन थीटा हो गया। और नीचे की तरफ आपका जो फोर्स है यहाँ पर ए के ऊपर वो आपका यहाँ पर हमने मान लिया एम ए, तो एम ए इंटू जी आएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपका बी है, तो बी आप देख सकते हो कि अगर इस तरह से खिंचाव है, इस तरह से अगर खिंचाव है तो मतलब ये बी इस तरफ मोशन करने की कोशिश करेगी, मतलब और इसका जो फ्रिक्शनल फोर्स है कुछ इस तरफ लगेगी। तो यहाँ पर आपका बी का जो आपका यहाँ पर बी का बोला गया है कि डब्लू उसका मतलब वेट है, मतलब आपको एम जी करके बोला गया है। तो यहाँ पर आप ये जो फ्रिक्शनल फोर्स का जो वैल्यू आप जानते हो म्यू होता है इंटू आपका वेट होता है, तो ये आपका फ्रिक्शनल फोर्स आ गया। तो आपके पास सारे के सारे जो कंपोनेंट्स आ गया, बस आपको इसको बैठाना है सिस्टम में, ओके। तो हम यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर इक्वेशन में लाएंगे, फॉर्मूला आ जाएगा यहाँ पर, वो एम का वैल्यू भी आपको निकल जाएगा, एम ए का, एम ए इंटू जी। और यहाँ पर आपका आ गया है टी, यहाँ पर आपका कॉस थीटा का जो पार्ट देखोगे तो टी कॉस थीटा के साथ इक्वल है आपका म्यू इंटू डब्ल्यू। तो इन दोनों का अगर हम मतलब दोनों का हम डिवाइड कर देते हैं तो आपका ये टेन थीटा आ गया, देख सकते हो, मतलब sine theta by cos theta, और इधर आपका हो रहा है M A into G mu into आपका डब्लू। तो आपको एम ए का वैल्यू फाइंड करना है, तो mu into W into tan theta by G R आपका, एम ए का वैल्यू, ठीक है, mu into W tan theta by G, ठीक है। ये तो आएगा आपका मैक्सिमम मास आ गया। और यहाँ पर हमें क्वेश्चन में बोला गया है कि आप यहाँ पर मैक्सिमम वेट निकालो। तो यहाँ पर हम अगर ये जो मास है इसके साथ अगर जी का ये मतलब मल्टीपल कर देते हैं तो ये आपका मैक्सिमम वेट आ जाएगा। तो इसको इधर लेके चले जाओ यहाँ पर तो जी आ जाएगा। तो यह हो गया आपका मैक्सिमम वेट एम ए का, और यह आपका हो गया आंसर, मतलब म्यू डब्ल्यू टेन थीटा, मतलब ये देख सकते हो आप, ये जो mu W tan theta B का जो ऑप्शन है वो आंसर है आपके पास। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। तो जो नेक्स्ट सवाल है वहाँ पर आपको मतलब एक ऐसा सर्किट दिया गया है और तीन यहाँ पर इनपुट आपको बोला गया है और आउट-, आउटपुट क्या होगा ये आपको निकालना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहली बात एक नैंड गेट है, मतलब एंड आपका यहाँ पर नॉट लगाया गया है और यहाँ पर एक नॉट गेट है और यहाँ पर एक और गेट है। ओके, तो चलिए इस तरह के प्रॉब्लम को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करना है। ओके, तो अगर ये दोनों एक एंड गेट से जाती तो क्या आती है यहाँ पर ए डॉट बी। ओके, और ए डॉट बी हो गया आपका, यहाँ पर आपका नैंड भी एक नॉट भी लगाएगा, मतलब ये पूरा एक नैंड गेट है, तो यहाँ पर एक मतलब आपका इन्वर्स आ जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद ये गया यार, यहाँ पर डायरेक्ट आ गया और गेट पे, ये हो गया। तो यह आपका यहाँ पर सी, तो सी यहाँ पर नॉट गेट से जा रहा है, तो पहली बात तो सी का जो है वो आपका नॉट हो गया, सी का नॉट कर दिया हमने, और ये सीधा जा रहा है यहाँ पर और गेट पे, दोनों ही और गेट पे मिल रहा है, और गेट पर मिल रहा है, तो यहाँ पर प्लस आ जाता है मिडिल में, ठीक है। तो ये आपका हो गया आपका आउटपुट, ये आउटपुट आ गया आपका। अब यहाँ पर आप ऑप्शन देखोगे, अगर ऐसा कुछ ऑप्शन है तो आप उसको टिक करोगे, या फिर कुछ एडजस्ट करके दिया गया है उसको टिक करोगे, तो ठीक है। तो ऑप्शन में जैसे हम देख सकते हैं कि ये एक ऑप्शन है प्लस के फॉर्म में, तो हम डॉट के फॉर्म में मतलब नहीं है, बस ये एक डॉट के फॉर्म में है, पर ऐसा आंसर आ नहीं रहा, तो हमको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। थोड़ा सा एडजस्ट मतलब आप यहाँ पर इसको खोल दो और यहाँ पर मिडिल का जो साइन है चेंज कर दो, मतलब इस डैश को तोड़ दो और ये मिडिल का साइन भी आपका चेंज हो गया, प्लस सी इनवर्स, तो ये आपका आंसर आ गया, मतलब आपका जो सी ऑप्शन है ये आपका आंसर है। ओके, तो नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर बोला गया है कि दो जो आपका ए और बी पार्टिकल है, इनको एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ सेम स्पीड से फेंका गया है, ठीक है। तो ग्राउंड में जब वो लोग मतलब रीच करने, रीच, रीचिंग के पहले आपका यहाँ पर उनका जो वेलोसिटी का जो रिलेशन निकालना है, यहाँ पर, यहाँ पर कुछ ऑप्शन है जैसे ग्रेटर लेस या फिर आपका इक्वल, इस तरह के कुछ मतलब दिया गया आपको ऑप्शन, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे आप, तो देख सकते हो हमने ऐसा एक मान लिया कि एक बिल्डिंग है और यहाँ से हम एक को भी के भी से ऊपर फेंक रहे हैं या फिर भी से नीचे फेंक रहे हैं, ठीक है। तो ये जो भी से हम ऊपर फेंक रहे हैं इस तरह से जाएगी, मान एक सर्टेन हाइट तक जाएगी, उसके बाद ऐसे आ जाएगी, ठीक है।
मतलब जब ऐसे आ जाएगी तब दोनों ही मतलब सेम कंडीशन में यहाँ से आप भी अगर निकाल देते हो तो ये मानते हैं कि आपका एच है, तो मतलब आपका जो यहाँ से आपका ये कैलकुलेशन कर दोगे आप इसके लिए, मतलब जो हम नीचे फेंक रहे हैं तो यहाँ पर अगर यहाँ तक हमें v का वैल्यू मिल गया तो यहाँ से हम सेम टू सेम इसका भी कैलकुलेशन कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोगों को एक मतलब मैं बताने वाला हूँ ट्रिक, मतलब ये जो है ये आपको यहाँ से फेंक रहे हैं, अगर ये, ये घूम के अगर ये सेम लेवल में आ जाता है ना तो ये जो आप जिस में अगर फेंके थे आप उसी सेम स्पीड से ये वापस आ जाता है, ठीक है। मतलब ये जो सवाल है बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, कई एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है ना। यहाँ पर बस ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कैसे हो रहा है मैं ये भी बताता हूँ आपको। अब मानते हैं कि ये एक सर्टेन हाइट रीच करेगी, यहाँ पर हम एच डैश मान रहे हैं उसको, ठीक है। तब अगर देखोगे यहाँ पर हम वो जो फॉर्मूला है होते हैं यहाँ पर we square का, तो हम लगाएंगे यहाँ पर कि we square, यहाँ पर आप भी ले लिए तो हम कुछ और मान लेते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर आप भी डैश स्क्वायर मान लेते हैं, v dash square equals to u dash square plus two A S का जो फॉर्मूला है हमारे, मतलब वहाँ पर हम अगर इसको रखें तो हम देखते हैं कि हमारा जो यू है वो भी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मानते हैं कि भी डैश स्क्वायर मतलब भी डैश हम इसका जो आखिरी मतलब फाइनल जो वेलोसिटी इस पोजीशन के लिए उसको मान रहे हैं भी डैश, ठीक है। भी डैश इक्वल्स टू मानते हैं कि यू आपका यू आपके पास भी है क्योंकि भी से हमने मतलब फेंके थे उसको, तो भी स्क्वायर आ जाएगा प्लस। अब यहाँ पर देखो एक जो आप यहाँ पर अब हमने मतलब कन्वेंशन के लिए हम प्लस अगर रखते हैं यहाँ पर टू इंटू ए भी रखते हैं, ए प्लस माइनस कुछ भी रखते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आप एस देख लो, यहाँ पर एस क्या होगा। तो हम एच को अगर देखते हैं तो पहले इनिशियली ये एच ऊपर जाता है मतलब प्लस एच, और ये फाइनली आपका एच यहाँ से अगर देखेंगे तो एच डैश मतलब प्लस एच डैश और एच डैश नीचे भी आ जाता है, तो यहाँ पर माइनस एच डैश भी हो जाएगा। तो हम अगर एस का जो मतलब वैल्यू है मतलब वर्टिकली कितना डिस्प्लेस हो रहा है तो वो देखेंगे तो बिल्कुल ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। तो अगर एस जीरो आ रहा है तो ये टर्म जो है ये आपका ये जीरो हो रहा है, ठीक है। अगर एस जीरो हो रहा है तो पूरा का टर्म जीरो हो रहा है, मतलब आपका जो आ रहा है ये टर्म जीरो, तो मतलब आपके पास यहाँ पर देखिए आप रूट अगर खोल देते हो तो v dash equals to v, v पा रहे हैं, ठीक है। मतलब इस पोजीशन में जो वेलोसिटी होगा वो इससे बराबर होगा, ठीक है। मतलब इस जहाँ से हम इसको फेंके थे जिस वेलोसिटी से उसी के बराबर आ रहा है, ठीक है। मतलब जो आपका नेट जो आपका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो जीरो हो रहा है, मतलब ये यहाँ से गए थे एच ऊपर और एच नीचे भी आ गया, ठीक है। तो नेट डिस्प्लेसमेंट क्या है, जीरो है आपका। अगर जीरो है तो जो हम v square equals to u square plus two S लगाते हैं तो वहाँ पर एस जीरो हो गया, तो वहाँ पर आपका u square equals to v square आ गया, तो we equals to you आ गया, तो बिल्कुल इस तरीके से, ओके। तब देख सकते हो यहाँ से अगर ये भी है भी वेलोसिटी से, ये भी अगर भी वेलोसिटी से नीचे आता है तो ये दोनों का जो है वो इक्वल आ जाएगा, ठीक है। मतलब दोनों यहाँ पर भी इसका भी है, यहाँ पर भी इसका भी है, दोनों एच डिस्टेंस नीचे आएगा, एच डिस्टेंस नीचे आएगा, तो दोनों का जो स्पीड है मतलब ये ग्राउंड को रीच करने से पहले पहले वो इक्वल आ जाएगा। तो उस ऑप्शन को हम टिक करेंगे। तो वहाँ पर आपका ऑप्शन है, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है कि ए और बी बोथ अटेंड करेंगे सेम वेलोसिटी, तो ये आंसर हो गया आपका। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट सवाल में आपके पास बोला गया है कि यहाँ पर एक सोर्स है और इन दोनों लेंस से, मतलब पहले तो इस लेंस से एक इमेज बनेगी, उस इमेज का जो, उस इमेज का इमेज ये लेंस से बनेगी, तो वो जो फाइनल इमेज होगा उससे इसका डिस्टेंस क्या है, दोनों का जो फोकस, फोकल लेंथ वो दिया गया यहाँ पर टू मीटर और इसका वन मीटर, ओके। दोनों का डिस्टेंस है तीन सेंटीमीटर और यहाँ से जो इसका मतलब डिस्टेंस है आपका फर्स्ट लेंस है आपका सोर्स का, तो वो फोर आपका वो फोर मीटर है, ठीक है। और ये भी आपका मीटर में है, सब कुछ मीटर में है, ठीक है। तो करते हैं इसको। तो इस तरीके क्वेश्चन को करने के लिए आपको तो बिल्कुल मदर इक्वेशन में स्टिक करना है। लेंस का जो मदर इक्वेशन हो आपका one by V minus one by U equals to one by F है, उसमें बिल्कुल स्टिक करना है इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए। आप बिल्कुल वैल्यू मतलब लिखते जाओ यहाँ पर वन बाई वी आपका जो फाइनल इमेज का डिस्टेंस, और यहाँ पर तो आपका जो यहाँ पर यू का वैल्यू है, यू यहाँ पर माइनस फोर है, तो यहाँ पर आप प्लस वन बाई फोर कर दो यहाँ पर, तो यहाँ पर two, one by two, okay. तो one by V equals to आपका आ रहा है one by two minus one by four, ठीक है। तो यहाँ से v का वैल्यू अगर फाइंड करते हैं तो, तो v का वैल्यू जो आपका आएगा फोर आएगा, ओके। तो v का वैल्यू अगर फोर है, मतलब यहाँ से ये फोर डिस्टेंस मतलब पॉजिटिव में फोर है, तो आपका इस तरफ चार सेंटीमीटर के, चार मीटर के डिस्टेंस, मतलब ऐसे कुछ जगह में, मतलब ये अगर तीन सेंटीमीटर में है तो यहाँ से एक सेंटीमीटर का दूरी में वो जो आपका इमेज जो है फॉर्म होगा, ठीक है। अब, अब इस इमेज का जो इमेज है वो फॉर्म करेगा ये वाला लेंस है, वन मीटर फोकल लेंथ बाय लेंस, ठीक है। हम इसके ऊपर आप लेंस का जो फॉर्मूला लगाएंगे तो हम one by V minus one by U equals to one by F, यहाँ पर हम देखें तो हम v का जो फाइंड करने वाला है तो वन बाई वी, अब यू आप देख सकते हो पॉजिटिव में, पॉजिटिव में वन सेंटीमीटर, ओके। तो minus one, one by one equals to one by one, okay. तो v का जो वैल्यू आ रहा है आपका वहाँ पर, तो v का वैल्यू टू नहीं आ रहा, वन बाई टू आ रहा है आपका टोटल जो, मतलब हाँ, इस तरफ चलेगा तो यहाँ पर वन प्लस वन टू, और v का हम अगर मतलब रेसिप्रोकल कर देते हैं तो यहाँ पर वन बाई टू आ जाता है। तो v का वैल्यू वन बाई टू मतलब पॉजिटिव में वन बाई टू, इसका मतलब इस तरह इस डिस्टेंस में, मतलब ऐसे कुछ डिस्टेंस में, मतलब ये वन बाई टू डिस्टेंस में, मतलब पॉइंट फाइव डिस्टेंस में आपका जो है इमेज फॉर्म होने वाला फाइनल इमेज। तो ये फाइनल इमेज का पोजीशन हमें मिल गया। अब आपको सोर्स से फाइनल इमेज का डिस्टेंस निकालना है, तो यहाँ से यहाँ तक चार है, यहाँ से यहाँ तक तीन है, टोटल सात हो गया, और सात से पॉइंट फाइव मतलब सेवन पॉइंट फाइव आपका आंसर है। तो ये सेवन पॉइंट फाइव ऑप्शन में आप मार्क कर दोगे। यहाँ पर देख सकते हो कि आपको सेवन पॉइंट फाइव बी में है तो बी को मार्क कर दोगे, ठीक है। बिल्कुल आपको जो मदर इक्वेशन है उसमें स्टिक करना है और देखना है पोजीशन, आपको देखते जाना है कि कहाँ पर बन रहा है, किस लेंथ से कितना डिस्टेंस है, ये देखते जाना है और इक्वेशन में लगाना है, ठीक है। तो नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो इसमें आपको बोला गया कि एक पेंडुलम है जो कि एट ए पोजीशन जब ये थीटा मतलब एंगल करेगी वर्टिकल के साथ, तब आपको एक रिलेशन निकालना है। रिलेशन मतलब आप इस टी का वैल्यू फाइंड करना है उस पोजीशन में, ठीक है। जब ये थीटा मतलब थीटा में है, मतलब आपके पास वर्टिकल के साथ थीटा एंगल कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मानते हैं कि इसका जो आप पेंडुलम का जो वो है उसका जो आपका मास है वो आपका एम है, तो जो नीचे की तरफ एम जी फोर्स लगेगी। अब ये एंगल अगर थीटा है तो हम ये एंगल को भी थीटा बोल सकते हैं, ठीक है। तो आपका ये अगर थीटा हो गया तो ये जो कंपोनेंट है इसका, तो ये एम जी कॉस थीटा आ जाएगा, उसी तरह एक एक तरफ एम जी साइन थीटा आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि अगर ये पेंडुलम में कुछ ऐसा अगर मतलब घूम रहा है तो एक सेंट्रीपेटल फोर्स इसके ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पर इस डायरेक्शन में सेंट्रीपेटल फोर्स लगता है। इसका मतलब क्या आपका कि ये जो पेंडुलम का ये एल है डिस्टेंस, ठीक है, तो एल रेडियस करके यहाँ पर घूम रहा है, मतलब इस डायरेक्शन में आपका सेंट्रीपेटल फोर्स होता है, मतलब ये जो आपका सेंटर की तरफ, सेंटर की तरफ फोर्स कितना हम देख सकते हैं, यहाँ पर एक टी देख सकते हो कि एम जी कॉस थीटा देख सकते हो। तो इन दोनों का जो आपका, इन दोनों को बैलेंस करके हमारा वो जो सेंट्रीपेटल फोर्स है, मतलब M V square by R जो होता है उसका वैल्यू आएगा, मतलब इन दोनों ही किसी ना किसी तरह से एडजस्ट होकर उस जो फोर्स है उसका सप्लाई दे रहा है, ठीक है। तो सेंट्रीपेटल फोर्स का जो मतलब डायरेक्शन होता है कुछ इस तरह, इस तरह होता है। तो यहाँ पर आप कर सकते हो कि टी माइनस आपका एम जी कॉस थीटा, मतलब इस दोनों का जो मतलब ये मतलब रिजल्टेंट है वो ये आपका सेंट्रीपेटल फोर्स है यहाँ पर। तो आप कर दोगे यहाँ पर एम वी स्क्वायर बाई आपका यहाँ पर आर है एल, ठीक है, क्योंकि एल लेंथ का वो मतलब वायर है, तो आपका यहाँ पर एल कर दो, ठीक है। तो ये इजीली आ जाएगा आपके पास कि टी का वैल्यू आपको निकालना था यहाँ पर एम जी कॉस थीटा, तो एम जी यहाँ एम जी कॉस थीटा इस तरफ चला गया और ये plus M V square by L.
ओके, भी आपका यहाँ पर बोल दिया गया था कि भी आपका जो है उसका वेलोसिटी है। ओके, तो यहाँ पर आपका जो आंसर है तो ये आपका बी आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो बहुत ही ईजी सवाल था, बस आपको एक डायरेक्शन का फोर्स का मतलब इक्वेशन निकालना है, उसको सॉल्व कर, मतलब उसको इधर उधर करके आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, तो ये सेवनटीन वाला क्वेश्चन भी आ गया यहाँ पर, तो एटीन में चले जाते हैं। तो नेक्स्ट सवाल में बोला गया है कि आपके पास एक मेटल वायर है, जिसका आप अगर टी वन टेंशन लगाते हो तो उसका length L two L one बन जाता है, अगर टी टू फोर्स लगाते हो तो उसका लेंथ एल टू बन जाता है। ठीक है, तब इसका ओरिजिनल लेंथ क्या है, तो मान लेते हैं कि ओरिजिनल लेंथ है एल। ओके, तो आप जानते हो जो यंग जो फॉर्मूला होता है यहाँ पर कि वाई इक्वल्स टू आपका एफ बाई ए और डेल एल बाई एल होता है। ठीक है ना, ये आपका फॉर्मूला होता है। तो देखेंगे आप कि हम एक काम करते हैं कि आप इसको हम इधर लेते हैं तो ये क्या आएगा देखो, आ, del L by L equals to आ जाएगा आपके पास, आपको यहाँ पर एफ बाई ए हो जाएगा, एफ बाई ए, और ये वाई जो ये बाई में जाएगा मतलब ए वाई आ जाएगा। ठीक है, तो अब अगर सेम वायर है तो वाई जो दोनों के लिए सेम होगा, वो मतलब मटेरियल का एक प्रॉपर्टी होता है, और ए आपका सेम वायर में सेम होगा, और एफ जो है ये वो ये थोड़ा सा चेंज होगा पर उसको हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एफ जो होगा वो बोला गया कि जब एफ का जो वैल्यू है फोर्स जब टी वन है तो इसका एल वन है, और जब टी टू है वो एल टू है। हम दोनों केस को देखेंगे अब। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो डेल एल। ठीक है, हम पहले टी वन के केस को कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पर जब टी वन हम फोर्स देंगे तो यहाँ पर टी वन हो गया, और ए और वाई तो same to same, same to same है। इसके बाद हम अगर तब जो आपका लेंथ एल वन आता है तब डेल एल को ऐसे लिख सकते हो कि L one minus L. Okay, okay, आपका L one minus L ही डेल एल, डेल एल है, तो इसको ऐसे लिख दो आप, यहाँ पर एल कर दो। ठीक है, सेम टू सेम हम दूसरे केस कंसिडर करेंगे, मतलब जब टी टू फोर्स आप लगाते हो तो T two force, T two by, A Y ये हो गया आपके पास, और यहाँ पर इस, यहाँ पर एल टू माइनस एल करना है आपको बाई एल। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, दोनों को डिवाइड कर देते हैं। ठीक है ना, तो अगर डिवाइड कर देते हैं इस दोनों को तो यहाँ पर आपके पास वैल्यू आ जाएगा कि टी वन आपका A Y, A Y, A Y तो गया यहाँ पर बाई टी टू, यहाँ पर आपका टी वन अगर ऊपर है तो एल वन माइनस एल है इधर, और ये एल एल मतलब ये कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर आपका एल टू माइनस एल आ जाएगा। तो इसको अगर आप सॉल्यूशन करते हो यहाँ पर तो आपके पास यहाँ पर टी वन T one L two minus T one into L, और यहाँ पर ऐसे ही T two L one minus L into T two आ जाएगा। तो यहाँ पर सारे के सारे जो एल है उसको एक तरफ हम करते हैं तो यहाँ पर आपका जो है वो आएगा, तो यहाँ पर एल को अगर कॉमन लेते हैं तो T one minus T two आ जाएगा, मतलब इसको इस तरफ लेके गया तो इसको इस तरफ लाना पड़ेगा, तो यहाँ पर T one L two minus T two L one, तो आपका जो एल का वैल्यू आ जाएगा वो कुछ ऐसा आएगा T one L two minus T two L one by T one minus T two. आप अगर इसको T two minus T one करोगे तो अलग वैल्यू आएगा, ठीक है ना, मतलब माइनस लोगे और इस इसको बदल दोगे, इसको ही बदल दोगे, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपका एल, तो हम एल कॉमन ले लिया यहाँ पर, तो टी वन टी टू, तो अगर एल का वैल्यू ये आ रहा है, ठीक है, मतलब T one L two minus T two L one और यहाँ पर T one minus T two. अगर आप टी टू, अब आंसर अगर इस फॉर्म में दिया गया मतलब T two minus T one, तो दोनों दोनों तरफ माइनस ले लोगे और वो फॉर्म आ जाएगा। देखते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसा जो फॉर्म ये दोनों हैं, इस दोनों में इसमें तो प्लस है, मतलब ये तो नहीं हो सकता, तो ये आपका आंसर आ जाएगा माइनस में। मतलब ये जो है हमारे जो आंसर है उसमें बस एक दोनों तरफ ये लोग माइनस ले चुके हैं, तो इसको माइनस ले चुके ले लोगे तो इस ये आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो 18 वाला क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। इसके बाद हम जाते हैं 19 वाला क्वेश्चन में। तो जो 19 का क्वेश्चन है बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। एक पॉइंट वन मीटर का मतलब एक यूनिफॉर्म एक कंडक्टर को एक uniform magnetic field point one टॉयट का मतलब आपका उसके अंदर से ले जाया जा रहा है, तो यहाँ पर वेलोसिटी आपका 15 दिया गया है। तो यहाँ पर बोल रहा है कि ई एम एफ किसने इंड्यूस्ड होगा, तो ये आप जानते हो डायरेक्ट फॉर्मूला उसमें रख दोगे, जो भी आंसर आ जाएगा वो हो जाएगा, ठीक है, ये आप कर लोगे। तो इसके बाद जो नेक्स्ट सवाल है इसमें, तो ये बोल रहा है कि एक लाइट रे इंसिडेंट करता है यहाँ पर आई एंगल पे ग्लास स्लैब के ऊपर, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है आपका म्यू, ओके। तो अब आपको निकालना है द एंगल रिफ्लेक्टेड और तो रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड लाइन के बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री बोला गया है, तो आपको आई और म्यू के बीच में आपका यहाँ पर रिलेशन चाहिए, ठीक है। तो ये आप जानती हो कि यहाँ पर आप स्नेल लॉ से भी निकाल सकते हो, यहाँ पर मतलब एक रेडीमेड फार्मूला से भी निकाल सकते हो। तो आप एग्जाम में जब करना है तो रेडीमेड फार्मूला से ही करना क्योंकि ईजी आता है। आ, हम यहाँ पर आपको थोड़ा सा दिखाएंगे कि आप स्नेल लॉ से भी इसको कैसे कर सकते हो। तो आपके पास कुछ एक ऐसा कंडीशन है कि आई एंगल पे यहाँ पर एक रे इंसिडेंट होता है, तो एक सेम एंगल आई एंगल से ही निकल जाता है, तो ये आई एंगल से निकल गया और यहाँ पर आपका जो रिफ्रैक्टिव और रिफ्लेक्टिव जो आपका रेज है उसके अंदर जो एंगल है ये आपका, ये आपका 90 डिग्री है, ये आपको बोला गया है, ठीक है। तो चलिए सवाल को करते हैं। हम पहले क्या करेंगे, यहाँ से ये एंगल है, ठीक है ना, ये एंगल आपका आर है, ठीक है। तो हम क्या जानते हैं कि, कि आ, स्नेल का लॉ हम अगर देखते हैं तो आपका ये आता है कि sine I by sine R इक्वल्स टू आपका आ जाता है, इसका अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है और ये मतलब ऊपर से आ रहा है, मतलब आपका एयर से आ रहा है, तो ये आपका आ जाता है म्यू। ओके, मतलब म्यू बाई वन, वो म्यू ही है, मतलब आपका म्यू बाई वन, ये वन है आपका जो एयर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है, तो म्यू आ जाता है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है आपको देख सकते हो, आपको आई और आर के बीच में रिलेशन फाइंड करना है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो कि आई और म्यू से आपका रिलेशन मांगा है, मतलब आर को आपको एलिमिनेट करना है। अब आर को कैसे एलिमिनेट कर सकते हो आप, अगर इसके साथ मतलब आई के साथ आर का कुछ रिलेशन ढूंढ लेते हो तो आप आर की जगह पर आई का, आई का वो वैल्यू, आई से वो वैल्यू निकाल बैठा दोगे यहाँ पर, तो कुछ रिलेशन बन जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये अगर हम इसको कंसिडर करें, ये एंगल आई एंगल और जो होता है वो रिफ्लेक्टेड रेस के लिए वो एंगल इक्वल होता है, तो वहाँ से ये आर, ये आई आ चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये 90 डिग्री आई और आर दोनों का जो समेशन है वो 180 है, मतलब ये 90 हो गया, तो इन दोनों का जो समेशन आ गया वो कितना आएगा यहाँ पर 90 डिग्री, मतलब आई प्लस आर का वैल्यू आ रहा है यहाँ पर 90 डिग्री, ठीक है। तो हम अगर आर का वैल्यू निकालने जाए वो आप 90 डिग्री माइनस आई लिख सकते हो, ठीक है। तो आर, आर के साथ आई का आपका रिलेशन निकाल, निकाला है यहाँ पर, तो आप इस आर का जो वैल्यू है इसको यहाँ रख दोगे तो क्या आएगा देख लो आप, sine i sine 90 degree minus I, तो आपका ये इक्वल्स टू आ जाएगा म्यू, ठीक है। तो आपका जो साइन आई है आप लिख दो यहाँ पर 90 डिग्री माइनस आई का वैल्यू सभी को पता है, ये कॉस हो जाता है और यहाँ पर आई आ जाएगा, ठीक है, कॉस आई आ जाएगा इक्वल्स टू म्यू। तो आपको यहाँ पर मिल गया कि टेन आई, ठीक है ना, यह हम हो गया यहाँ पर कॉस आई हो गया, 90 डिग्री माइनस आई था तो कॉस आई कर दिया, इक्वल्स टू म्यू आ गया, तो tan I equals to mu. तो यहाँ पर आपको जो आई का वैल्यू आ गया वहाँ पर आएगा आपका, तो आई इक्वल्स टू आपका आ रहा है कि ten to the power minus one, mu, okay. तो ये आपका फॉर्मूला, इसको ब्रूस्टर लॉ भी कहा जाता है। तो ये आपका यहाँ पर देख सकते हो दिया गया है यहाँ पर tan I equals to mu, ठीक है। तो ये आपका हो गया बी आंसर, ठीक है। तो हो गया 11 टू 20 कंप्लीट, ठीक है ना। ये 19 का जो सवाल था बहुत ईजी था, बस तीनों को मल्टीपल कर देना है, पर परपेंडिकुलर भी बोला गया तो यहाँ पर साइन थीटा का वैल्यू भी साइन 90 डिग्री आएगा, मतलब तीनों को मतलब आप मल्टीपल कर दो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, ठीक है ना। तो इसी तरह से अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप हमारे Telegram Group में ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ पर आप अगर डाउट सेंड करते हो तो हम कोशिश करेंगे उसको सॉल्व करने की। तो ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।